कर्नाटक में लंबे चले सियासी नाटक के बाद आखिरकार राज्य को नया मुख्यमंत्री मिल ही गया। सूबे में आज से बसवराज एस बोम्मई का शासन चलेगा। उन्होंने मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ले ली है। अभी सिर्फ बी बोम्मई ने ही शपथ ली है, यानी मंत्रिमंडल का विस्तार बाद में किया जाएगा, जिसे लेकर बीजेपी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं।
कर्नाटक में जब से बीजेपी ने कमल खिलाया है, तब से उसकी मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। येदियुरप्पा के सीएम पद छोड़ने के बाद भी बीजेपी भारी दबाव में थी। लिंगायत समुदाय की ओर से मिली चेतावनी के बाद आखिरकार वो झुक गई है और उसने एक बार फिर से लिंगायत समुदाय से ताल्लुक रखने वाले नेता को मुख्यमंत्री बनाया है। आज बसवराज एस बोम्मई ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। शपथ लेने से पहले बोम्मई ने अपने दिन की शुरुआत कुछ नेताओं के साथ बालाब्रुई गेस्ट हाउस के पास अंजनेय मंदिर में जाकर की और भगवान का आशीर्वाद लिया। इसके अलावा राजभवन में भी जब वो शपथ लेने के लिए मंच पर जा रहे थे, तब उन्होंने b s yediyurappa का आशीर्वाद लिया था। b s yediyurappa की तरह ही basavaraj bommai भी लिंगायत समुदाय से आते हैं। वो कर्नाटक के तेईसवें मुख्यमंत्री हैं। basavaraj bommai ने अपने राजनीतिक करियर की शुरुआत जनता दल से की थी, जिसके बाद वो बीजेपी का हिस्सा बने। 28 जनवरी 1960 को जन्मे बसवराज सोमप्पा बोम्मई सीएम की कुर्सी संभालने से पहले कर्नाटक के गृह कानून संसदीय मामलों के मंत्री भी थे। उनके पिता एस आर बोम्मई भी राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। बोम्मई को b s yediyurappa का करीबी माना जाता है। यही कारण है कि मुख्यमंत्री पद की रेस में उन्हें फायदा मिला और उनके नाम का चयन किया गया। हालांकि आज शपथ ग्रहण के वक्त केवल उन्होंने ही शपथ ली, जबकि कहा जा रहा था कि कई और नेताओं को मंत्री बनाया जाएगा। वहीं केंद्रीय मंत्री Pralhad Joshi ने कहा कि कर्नाटक में डिप्टी सीएम को लेकर अभी कोई फैसला नहीं हुआ है। बीजेपी का राष्ट्रीय नेतृत्व इस बारे में फैसला लेगा। यानी साफ है कि शपथ ग्रहण के बाद भी बीजेपी की मुश्किल खत्म नहीं होने वाली। कैबिनेट विस्तार के वक्त पार्टी में कलह देखने को मिल सकती है। DB LIVE की रिपोर्ट।